tableau के इस लेक्चर के अंदर हम स्कैटर प्लॉट या बबल चार्ट या हम पॉइंट प्लॉट बना के देखने वाले हैं। इन तीनों के सेम ही नाम होते हैं, बेसिकली इसको स्कैटर प्लॉट ही बोला जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। चलें जंप इन करते हैं। हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये एक बार प्लॉट बनाया था और बार प्लॉट को बनाने के बाद हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन आ रही थी कि हम इस शीट को नाम भी दे सकते हैं। तो मैं इस शीट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इस शीट को मैं नाम दे देता हूँ ज़ीरो वन अंडरस्कोर बार प्लॉट, ठीक है। तो इसको मैंने ज़ीरो वन बार प्लॉट का नाम दे दिया। अब मैं यहाँ पे आता हूँ तो वो कहता है न्यू वर्कशीट बनाओ, यहाँ पे आता हूँ वो कहता है न्यू डैशबोर्ड बनाओ, और यहाँ पे आता हूँ वो कहता है न्यू स्टोरी बनाओ। तो मैं पहले तो शीट एक और बना लेता हूँ, इसको नाम देते हैं स्कैटर अंडरस्कोर प्लॉट। और मेरी आदत है मैं जानबूझ के अंडरस्कोर लिखता हूँ, प्रोग्रामिंग वाले लोगों की आदतें होती हैं, सो बेयर विद मी। अच्छा जी, स्कैटर प्लॉट तब बनता है जब दो कॉन्टीन्यूस वैल्यूज़ आपके पास हों। कॉन्टीन्यूस का मतलब दोनों न्यूमेरिक हों। तो हमें स्कैटर प्लॉट सिर्फ और सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस पे दोनों न्यूमेरिक वैल्यूज़ का बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक फेयर ले लेंगे कॉलम्स के अंदर और एक हम एज ले लेंगे कॉलम के अंदर, ठीक है। फेयर और एज जब हमने ले लिया तो इसका स्कैटर प्लॉट तो बना ही नहीं है। क्यों नहीं बना? क्योंकि इन दोनों का सम हमारे पास आ रहा है। तो हमने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ऑप्शन आएगी dimension, attribute, average, sum, median, count, there are many other things, ठीक है, डिस्क्रीट, कॉन्टिन्यूस, व्हाटएवर। तो हमने डायमेंशन पे क्लिक करना है और सम एज के भी डायमेंशन पे हमने क्लिक कर देना है। जैसे हम डायमेंशन पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एक प्लॉट्स आ जाएगा, which is not good by the way. तो हमने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, तो ये हमारे पास एक स्कैटर प्लॉट शो कर देगा। यहाँ पे ये वाला जो प्लॉट है, बेसिकली स्कैटर प्लॉट ये यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। For scatter plot try zero और मोर डायमेंशन यहाँ पे लिखा हुआ है, या टू टू फोर मेजर्स, ठीक है। सो हमारे पास ये डायमेंशन हमने सेलेक्ट की थी। अगर हम यहाँ पे डायमेंशन की बजाय कोई और चीज़ हम सेलेक्ट कर लेते, for example sum, measure, count, median, minimum, maximum percentile, standard deviation, variance etcetera, तब क्या होता? ये हम एट्रीब्यूट सेलेक्ट करते हैं तो तब क्या होता है? So you have to select dimension, क्योंकि हम हर पॉइंट का डेटा चाहिए। तो इस तरीके से आपके पास ये डेटा सेट आ जाएगा। और जैसे आप किसी भी प्लॉट पे होवर करते हैं ना, तो मज़े की चीज़ है वो आपको खुद बताता है कि किस चीज़ को आपने प्लॉट में लेके आना है। यहाँ पे वो कह रहा है कि आपने क्या करना है, डायमेंशंस एंड मेजर्स को लेके आना है, ठीक है। टू टू फोर, सिर्फ इससे ज़्यादा नहीं बना सकेगा। और यहाँ पे वन टू टू, फिर इस तरीके से हर प्लॉट की अपनी टाइप है। तो हमने यहाँ पे स्कैटर प्लॉट को इस वजह से ले लिया है। अब आगे हमने क्या करना है, let's see, मैं यहाँ पे कलर पे आता हूँ। कलर पे आने के बाद हम मल्टीपल कलर्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी ओपेसिटी के अगेंस्ट, या हम कुछ और भी कर सकते हैं डिफरेंट तरीके से। और उसका तरीकाकार क्या होता है, मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ मेल और फीमेल को, और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ तो ये मेल और फीमेल का सेपरेट प्लॉट बन गया। मैं यहाँ पे अगर पेस्ट करता हूँ तो मेल और फीमेल कुछ इस तरीके से डायमेंशन में आ गए। अगर मैं फेयर को ऊपर ले जाता हूँ तब भी हमारे पास जो है वो एज नीचे है। अगर मैं एज को ऊपर ले जाता हूँ तो हमारे पास कुछ इस तरीके से प्लॉट बन जाएगा। एंड you can see कि हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म की प्लॉटिंग हो रही है। मेल का अलहदा डेटा आ गया, फीमेल का अलहदा आ गया। आप एज को एक्स एक्सिस पे और फेयर को वाई एक्सिस पे भी लेके जा सकते हैं, तो आपके डेटा की टाइप जो है वो कुछ इस तरीके से चेंज हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि किस तरीके से आप लेके आ सकते हैं चीज़ों को। And now you can do a lot of other things. Fit width आप करेंगे तो आपका डेटा विड्थ पे आ जाएगा, फिट हाइट करेंगे तो हाइट पे आ जाएगा, इंटायर व्यू पे करेंगे तो इंटायर व्यू पे आ जाएगा। तो मैंने स्टैंडर्ड पे यहाँ पे क्लिक किया हुआ है and that's why it's working fine. अब थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं कि ये चीज़ें हम किस तरीके से लेके चल रहे हैं। यहाँ पे आप देखें कि फेयर के डेटा को जब हम गौर से देख रहे हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से टिक मार्क्स इसके आ रहे हैं। And this is how this data looks like, जो प्लॉट के अंदर मौजूद है कि हमारे पास फीमेल का डेटा सारे का सारा, and this is how it looks like. तो हम डेटा को भी व्यू कर सकते हैं डायरेक्टली फ्रॉम here. और इसी तरीके से हम जो फीमेल का डेटा है, मेल का डेटा है, उसे भी व्यू कर सकते हैं। अब चीज़ ये है कि मैं चाहता हूँ हमारे पास जो डेटा यहाँ पे फाइनली प्लॉट हो वो बेसिकली कलर्स के साथ हो। उसके लिए हमने क्या करना है, we can do different kind of things. मैं यहाँ से इसको कलर को सिलेक्ट करता हूँ एंड लेट्स सी हम क्या कर सकते हैं। और नॉट फ्रॉम हियर, इफेक्ट भी नहीं, ओपेसिटी यहाँ से चेंज हो सकती है ऑब्वियसली। यहाँ से कलर्स की ओपेसिटी चेंज हो गई, यहाँ से हम कलर्स को ही चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। तो ये मैंने कलर्स को चेंज किया, यहाँ पे देखें आपके पास कलर्स चेंज हो रहे हैं। अब इसकी शेप भी चेंज हो गई, हमने हॉलो बनाया था, मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ तो इस तरीके से आ जाएंगे, चौरस करता हूँ तो चौरस, तो कोन इस तरीके से, triangle upward downward, right angle left angle, तो इस तरीके से हमारे पास चीज़ें प्लॉट हो जाएंगी। ठीक है, तो मैंने ये शेप कर लिया। सो, इसके अलावा डिटेल के ऊपर अगर हम क्लिक करेंगे, लेट्स सी, नॉट ओपनिंग, यहाँ से लेबल्स आ जाएंगे, साइज़ पे हम क्लिक करते हैं तो ये साइज़ आ जाएगा इस पॉइंट का। तो जैसे आप इसको ऊपर लेके जा रहे हैं, and now you can do one thing, आप ओपेसिटी थोड़ी सी रिमूव कर दें and this will look fantastic. So ये आपके अंदर आर्टिस्टिक वे में कितना आप आगे जा सकते हैं आप इस तरीके से देख सकते हैं। ठीक है, and this is how you can actually look into the data set. अब और क्या था, लेट मी सी। अच्छा जी, आ, फिल्टर, यस, अगर आप चाहें तो यहाँ से फिल्टर भी कर सकते हैं। There are many other things. So, so ये हमारे पास मेल और फीमेल का एक प्लॉट हमारे पास बन गया हुआ है। नाउ द थिंग इज़ कि हमारे पास यहाँ पे अगर मैं आता हूँ, अगेन वही चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे ये इस तरीके से हमारे पास प्लॉट आ रहा है, डायमेंशनैलिटी भी और मेजर्स भी, टू टू फोर मेजर्स का ये प्लॉट हमारे पास आ रहा है। And I want to do something crazy जो मैं कर नहीं पा रहा। शेप, चलें आप देखें तो करके कि किस तरीके से आप ये दोनों plots को एक ही प्लॉट में कर लें और जो फीमेल का जो कलर है वो डिफरेंट हो जाए और मेल का कलर डिफरेंट हो जाए। How can we do that? तो प्लीज़ इसको करके एक दफ़ा देखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं भी कोशिश करता हूँ। ऑब्वियसली ये काइंड ऑफ असाइनमेंट आपके लिए, जो बंदा कर लेगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, and then in the next lecture मैं भी इसको एक्सप्लेन करता हूँ। ऑब्वियसली इस तरह की चीज़ें दिमाग में आ जाएँ तो इनको क्लियर करने के जाना ज़रूरी है। सो, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद aammar तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Okay, that's good. See you in the next one. Like share subscribe ज़रूर कर दिया करें।